नमस्ते dear students, welcome to all. स्वागत है आप सभी का PT education में एक बार फिर से। मेरा नाम है Rahul Hans Chaudhary और आज है होली का अगला दिन, तो बिलेटेड होली बधाई हो आप सभी को। पिछले लेक्चर में मैं आप सभी को विश करना भूल गया था, लेकिन इस लेक्चर में वो वो जो कसर रह गई थी वो इस लेक्चर में पूरी कर देते हैं। तो आप सभी को बिलेटेड होली की शुभकामनाएं। चलिए दोबारा से पढ़ाई को स्टार्ट करते हैं, क्योंकि आने वाले कुछ महीनों में एग्जाम है फिर से हमारे हम सबके, तो उसके लिए पढ़ाई को बिल्कुल ख़त्म नहीं करना है। टेम्पो अपना बनाइए, पेस अपनी बना के रखिए, दोबारा वीडियोस को देखना शुरू कीजिए। हर तरीके का इश्यूज जो है यहाँ पे डिस्कस किया गया है। जो PT education के जो प्लेलिस्ट है उसमें जो Current Affairs का सेक्शन है उसमें हर तरीके का मतलब न्यूज़ अफेयर्स जो है वो डिस्कस किया गया है। अगर आप ढंग से अगर प्लेलिस्ट को देखेंगे तो सब चीज़ें डिस्कस की गई हैं, फाइनेंशियल चीज़ें से लेके इकोनॉमिक पैरामीटर से लेके पॉलिटिकल और साथ ही साथ साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड हर चीज़ों को डिस्कस किया गया है। तो आज उसी कड़ी में हम लोग जो नई चीज़ डिस्कस करेंगे वो है AFRICAN ELEPHANTS, राइट। मुख्य परीक्षा की अगर बात करें तो जीएस पेपर थ्री से आता है। करंट इवेंट्स of national and international importance है, बायोडाइवर्सिटी, एनवायरनमेंट एंड कंजर्वेशन से ये रिलेटेड है। चलिए शुरू करते हैं। डाउन टू अर्थ का ये आर्टिकल है, तो सोचा क्यों ना इस पे हम एक अच्छा खासा आपको राइटअप दे दें, एक अच्छी सी एनालिसिस इसके ऊपर दे दें कि poaching habitat loss push Africa's elephants to the brink. तो पोचिंग हो रही है, इनकी जो हैबिटेट लॉस हो रही है, तो अफ्रीकन एलिफेंट को जो है मतलब एक अलग ही लेवल पे लेके आ गए हैं कि उनका जो नाम था पहले क्रिटिक एंडेंजर्ड था, पहले वल्नरेबल में आते थे ये लोग। आईयूसीएन की अगर रेड लिस्ट की बात करूं तो पहले वल्नरेबल सेक्शन में थे, लेकिन बाद में ये वल्नरेबल से हटके अब क्रिटिकली एंडेंजर्ड और डेंजर्ड में आ चुके हैं। क्या है पूरा मामला देखते हैं। तो ये पूरा राइटअप है आपके लिए, एक एक करके समझते हैं। IUCN has declared African forest and savanna elephants as critically endangered. African forest जो एलिफेंट्स हैं उनको क्रिटिकली एंडेंजर्ड और जो सेवेना यानी कि जो बुश एलिफेंट्स होते हैं उनको एंडेंजर्ड रिस्पेक्टिवली बताया गया है। जैसे मैं यहाँ आपको दिखा देता हूँ, ये है आपका सेवेना और ये है आपका forest elephant. This is African forest and this is bush African elephant, right. इससे पहले क्या होता था कि earlier African elephants treated as a single species, इसको बाइफर्केट नहीं किया गया था। पहली बार ऐसा किया गया है कि अफ्रीकन एलिफेंट को दो पार्ट्स में बाइफर्केट कर दिया गया है कि भैया आपका एक पहला है फॉरेस्ट और एक है आपका सेवन्ना, राइट।
तो इसमें आपको जो है बाइफरकेट कर दिया गया है। इससे पहले नहीं किया जाता था, इससे पहले सिर्फ इसी को ही देखा जाता था। और इसकी जो लिस्टअप थी वो कौन सी कैटेगरी की थी, वल्नरेबल की थी। AFRICAN ELEPHANTS are the larger land animals on the earth, तो ये इनकी खास बात है। They have two finger like features on their trunk while the Asian elephants have the have one finger. जैसे आप अगर यहाँ देखेंगे तो ये जो ट्रंक आपको दिखाई दे रहा है ना, तो इसमें कई बार ऐसे दो तरीके से निकले होते हैं, राइट। अगर ये दो तरीके से निकले हुए हैं तो वो अफ्रीकन है, और अगर सिर्फ एक ही निकला हुआ है, सिर्फ ऐसे करके एक ही निकल रहा है, तो फिर वो जो है वो एशियन एलिफेंट है। तो ये एक थोड़ा सा फर्क मैंने आपको बता दिया। AFRICAN ELEPHANTS are keystone species and also known as ecosystem engineers, right. जैसे हमने पहले भी डिस्कस किया है कि हाथी कुछ जल्दी भूलते नहीं है। अगर आपको याद होगा तो प्रोजेक्ट रिहैब पे मैंने एक आपके साथ लेक्चर किया था। तो आज के लिए आपका पहला सवाल कि प्रोजेक्ट रिहैब है किस चीज़ को लेके, राइट। पहला क्वेश्चन आपका, एक लेक्चर मैं इस पे दे चुका हूँ आपको कि प्रोजेक्ट रिहैब क्या है। तो उसी में मैंने आपको बताया था कि जो हाथी है वो कभी भी अपना रास्ता भूलते नहीं है, राइट। अगर उनको किसी रास्ते से कोई परेशानी हुई है तो वो उसको याद रखते हैं, इवन बीस बीस साल बीत जाने के बाद भी उसको याद रखते हैं वो लोग। इनकी मेमोरी पावर इतनी अच्छी स्ट्रांग होती है। They have longer pregnancy than any other animal, तो इनके पास जो है लंबी प्रेगनेंसी होती है किसी और तरीके के एनिमल के कंपैरिजन में, लगभग लगभग बाईस महीने की होती है, ये आप ध्यान रखिएगा। और साथ ही साथ इनका जो समाज होता है, इनका जो ग्रुप होता है, मैट्रियार्कल होता है, राइट, कि मतलब ये सिर्फ फीमेल एलिफेंट ही इनको लीड करती हैं, और जो मेल एलिफेंट है आफ्टर गेटिंग अ किड, जो मेल एलिफेंट है वो हटा दिए जाते हैं ग्रुप से। Further AFRICAN ELEPHANTS are classified as forest elephants and savanna elephants while the latter is the larger of the two. तो अगर कोई आपसे पूछे कि फॉरेस्ट और सेवेना में कौन से एलिफेंट बड़े हैं, तो ऑब्वियसली ये सेवेना ही आपको दिख रहे होंगे, ये ज़्यादा बड़े दिख रहे हैं as compare to forest, right. Asian elephant की अब बात करें, क्योंकि कंपैरिजन एशियन एलिफेंट के साथ भी आया। Three sub species of Asian elephants are, तीन तरीके के हैं, इंडियन, सुमात्रन, श्रीलंकन। सभी दिखाऊंगा, पूरी की पूरी डायग्राम्स है, डोंट वरी। देखेंगे इंडियन एलिफेंट्स कैसे हैं, सुमात्रन कैसे हैं, श्रीलंकन कैसे हैं। India is a hub of around twenty eight thousand elephants, तो अट्ठाईस हज़ार एलिफेंट्स का हब है, जिसमें से पच्चीस परसेंट कहाँ रहते हैं, कर्नाटक में रहते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। How many of you visit Karnataka, आपने अगर उनमें वहाँ पे देखा होगा तो मैसूर जैसे इलाकों में बहुत मतलब पाए जाते हैं, दिखते ही रहते हैं। एशियन एलिफेंट्स का जो आईयूसीएन स्टेटस है एंडेंजर्ड है, और ये schedule one of world life protection act, wild life protection act nineteen seventy two के तहत आता है। ये लोग भी ऐसे शेड्यूल वन में आते हैं, these are also related to schedule one, ये भी आपको ध्यान रखना है। कई बार शेड्यूल वन शेड्यूल टू पूछ लिया जाता है, शेड्यूल थ्री भी पूछा जाता है, राइट। तो ये कुछ मतलब एक ब्रीफ चीज़ें थी जो मैंने आपको बता दी कि इनसे रिलेटेड क्या है। अब इनकी जो मतलब इसमें देखिए बदलाव हुआ है ना अभी तो, पहले कहाँ वल्नरेबल थे, अब क्रिटिकली एंडेंजर्ड और डेंजर्ड में आ चुके हैं। कारण, कारण है पोचिंग, राइट। पोचिंग में भी अगर आप ध्यान देखेंगे तो आइवरी जो चीज़ें हैं, जो ये, ये चीज़ जो है ना, इसके लिए पोचिंग इनकी थोड़ी सी ज़्यादा होती है। फिर प्लस में जिस तरीके से मानव लोग जो एनवायरनमेंट का लॉस कर रहे हैं तो उनके चक्कर में इनका भी हैबिटेट लॉस हो रहा है, और कहीं ना कहीं ये पुश करता है मैन और एनिमल के कन्फ्लिक्ट को, और उसी कन्फ्लिक्ट को रोकने के लिए एक प्रोजेक्ट चलाया गया जिसका नाम था प्रोजेक्ट रिहैब, राइट। इस पे लेक्चर मैं आपको दे चुका हूँ, प्लेलिस्ट में जाके ज़रूर देखिएगा। यहाँ तक अगर आप, आपको लेक्चर अगर अच्छा लग रहा है तो लेक्चर को लाइक करना, शेयर करना ना भूलें, पॉजिटिव पॉजिटिव कमेंट्स रखें अपना। आइए अब आगे थोड़ी सी और बात कर लेते हैं एशियन एलिफेंट और AFRICAN ELEPHANTS के बीच के डिफरेंस की। इनका साइंटिफिक नेम एलिफस मैक्सिमस और इनका scientific name Loxodonta africana, right. अब यहाँ देखिए सबसे पहले डिफरेंस पे आते हैं, ears do not cover shoulder. जो इनके कान है ना वो शोल्डर को कवर अप नहीं करते, और यहाँ देखिए पूरा का पूरा कवर अप है, ईयर्स कवर शोल्डर, राइट। यहाँ पे इनके पास बैक डिप्स हैं, tallest at arch of back, तो ये आर्क ऑफ बैक पे बहुत टॉलेस्ट हो जाते हैं, लेकिन यहाँ पे इनके पास डिप है, राइट। टॉलेस्ट एट शोल्डर देख सकते हैं आप। Forehead has two humps, forehead के पास टू हम्प्स होते हैं, जबकि यहाँ पे एक कर्व होता है। साथ ही साथ ये सिंगल लोब वाले होते हैं जो मैं बता रहा था, और ये टू फिंगर वाले होते हैं, टू लोब्स होते हैं इसमें। इनके पास फोर और फाइव टोज होते हैं, इनके पास गारंटी है कि फाइव टोज ही मिलेंगे और पीछे फोर टोज मिलेंगे, पीछे इनके थ्री टोज होते हैं, right. Looser more wrinkled skin, यहाँ पे मोर रिंकल्ड स्किन होता है, जबकि यहाँ इनका ठीक रहता है काफ़ी मामला, राइट। तो ये डिफरेंस है between Asian and African elephant की। अब साथ ही साथ टाइप्स ऑफ एलिफेंट पे भी चलते हैं। ये अफ्रीकन एलिफेंट आपने देख रखा ना, पूरा शोल्डर कवर अप करते हुए, और यहाँ पे देखिए दो लोब निकले हुए हैं, तो अफ्रीकन बुश एलिफेंट है ये सेवेन्ना, और ये है आपका फॉरेस्ट एलिफेंट। आप देख सकते हैं कि लार्जर ऑफ द टू कौन नजर आ रहा है, तो बुश एलिफेंट ही नजर आ रहा है। एशियन एलिफेंट्स की बात करें तो this is Indian elephant, 25% कहाँ पाए जाते हैं, कर्नाटका में, और टोटल लगभग लगभग जो अभी फिगर आ रहे हैं, आंकड़े आ रहे हैं, अट्ठाईस हज़ार से तीस हज़ार के बीच भारत में है। साथ ही साथ ये बोर्नियो पिग्मी एलिफेंट है, ये श्रीलंकन एलिफेंट है, आप देख सकते हैं, this is Sri Lankan elephant and this is Sumatran. इनकी थोड़ी सी जो होती है ना बिल्कुल एकदम सीधी होती है सुमात्रन, राइट। तो ये सुमात्रन एलिफेंट है। क्लियर है आपको यहाँ तक सारी बातें? चलिए आगे चलते हैं। अब कुछ एक और बात मैं बता देता हूँ कि ह्यूमन और एलिफेंट का ब्रेन कंपैरिजन थोड़ा देख लेते हैं। ह्यूमन की जो ब्रेन का जो वेट है वो डेढ़ किलो का होता है, तो जो मानव का मस्तिष्क है वो डेढ़ किलो का है, वन पॉइंट फाइव के जी, जबकि एलिफेंट फाइव के जी का है। कितना बड़ा है देख रहे हैं आप, फाइव के जी, और वेल कितना है, नाइन के जी। और सबसे ज़्यादा थिंकिंग कैपेसिटी किसके पास है, तो ह्यूमंस के पास है। सबसे ज़्यादा थिंकिंग कैपेसिटी ह्यूमंस के पास है, हम सोच सकते हैं। इवन एक और मैं आपको बात बता दूं, एलिफेंट जानते हैं कि वो एलिफेंट है, राइट।
मतलब अगर आप उनको मिरर दिखाएं ना तो वो, वो देख के अपने आप को पहचान सकते हैं। They are that kind of intelligent animal. तो एनिमल किंगडम के अंदर सबसे इंटेलिजेंट प्राणी इन्हीं को कहा जाता है, राइट। और they really they have a very strong and sharp memory. They और कम्युनिकेट भी करते हैं इंफ्रारेड सिग्नल्स के जरिए एक दूसरे से। और ये भी है कि मान लीजिए कि अगर आप तेईस साल बाद आप इनके मतलब रहें इनके साथ, जैसे आप एज ए ह्यूमन बीइंग आपका इनके साथ अच्छा कोऑर्डिनेशन, अच्छा बॉन्ड हो गया, और बीस बाईस साल के बाद भी अगर आप इनको मिलेंगे ना तो they will definitely going to recognise you. तो इस तरीके से होता है। साथ ही साथ ये लोग इकलौते ऐसे स्पीसीज हैं जो मौन करते हैं। मौन करने का मतलब कि अगर कोई इनका मर गया है तो उसके ऊपर ये मतलब आंसू बहाते हैं वगैरह वगैरह, इमोशंस वगैरह सारे दिखाते हैं, और साथ ही साथ उनके ग्रेव्स पे भी जाते रहते हैं साल दर साल, जैसे कि हम जाते हैं ना अपने बिलव्ड लोगों को याद करने के लिए, तो ये भी अपने ऐसे लोगों को याद करते रहते हैं। तो ये कुछ अच्छी बातें थी एलिफेंट की जो मैंने सोचा आपके साथ क्यों ना जाहिर की जाए, राइट। तो अगली बार अगर एलिफेंट को देखेगा तो गजराज जी को थोड़ा सा नमन करके और अच्छे से उनको स्नेह करके निकल जाइएगा। चलिए आज का क्विज स्टार्ट करते हैं। आपका ये सवाल है आपके स्क्रीन पे, आंसर मैं अभी आपको बता दूंगा, आप लोग अटेम्प्ट करें। Consider the following statement, they are two sub species of AFRICAN ELEPHANTS. तो AFRICAN ELEPHANTS के कितने सब स्पीसीज है? दो। पहला स्टेटमेंट दिया गया है African forest elephants are listed as endangered in IUCN list. तो आईयूसीएन की लिस्ट में इनको एंडेंजर्ड रखा गया है। AFRICAN ELEPHANTS are bigger in size as compare to Asian elephants. Which of the following statement is और आर करेक्ट? आपके पास चार ऑप्शन है, only one, one and two, one and three, one two and three. क्या होगा सही जवाब बताइए, ग्रैब कीजिए फटाफट, रिवाइज कीजिए, जो मैंने पढ़ाया है उसी में से पूछा है। And the correct answer is option C. पहला बिल्कुल सही है, अफ्रीकन को दो भागों में बांटा गया है, फॉरेस्ट और बुश यानी सेवेन्ना। दूसरा, African forest elements are listed as endangered, नहीं एंडेंजर्ड नहीं है, इट इज क्रिटिकली एंडेंजर्ड है ये, it is critically endangered. Endangered जो है वो कौन है? वो बुश वाले हैं। AFRICAN ELEPHANTS are bigger in size as compare to Asian elephants, that's true. तो सही कौन सा होगा? तो होगा फर्स्ट एंड थ्री, राइट। तो सी ऑप्शन हमारा करेक्ट ऑप्शन था। आप में से कितनों का सही आया जरूर बताइएगा। आइए खुद को एनरोल कीजिए इकोनॉमिक क्रैकर के कोर्स पे, कॉम्बो कोर्सेज भी लॉन्च हो चुके हैं, आठ मई से आपके लिए कमेंट्स किए जा रहे हैं। खुद को एनरोल कीजिए, करके दिखाएंगे कि स्पिरिट रखिए और आगे बढ़ते रहिए। पीटी के सब्सक्रिप्शन कोर्सेज ऑन है, एक महीने के लिए, छः महीने के लिए। आइए खुद को एनरोल कीजिए, यूट्यूब पे भी कर सकते हैं, साइट से भी कर सकते हैं। Ideal for professional, civil services aspirants, MBAs and college students. तो इन सभी के लिए बढ़िया है, एक सब्सक्रिप्शन कोर्सेज है, एनरोल करते रहिए और लुत्फ उठाते रहिए। Current Affairs की ANNUAL कंपाइलेशन भी आ चुकी है बुक स्टोर पे, लिंक पे जाके आप अपनी बुक को डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। हम इसी तरीके से मिलते रहेंगे अगले सेशन में। टिल देन टेक केयर, नमस्ते, जय हिंद।